देश भर में कोरोना संक्रमण से मुक्ति के लिए तमाम तरह के अभियान चलाए जा रहे हैं और इसी कड़ी में हमारा बूथ टीका युक्त इस पहल के जरिए जो है हर बूथ पर नगर परिषद क्षेत्र के 28 बूथ पर 28 नगर परिषद के वार्ड में इस तरह का अभियान चलाया जा रहा है। जो भी उस बूथ से रिलेटेड लोग हैं वहां पर उनको टीकाकरण किया जा रहा है। आप देख सकते हैं तस्वीरों में ये बूथ है सुपौल विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र 134 बबूजन आदर्श मध्य विद्यालय चकला निर्मलिका। यहाँ पर जो है टीकाकरण केंद्र बनाया गया है। यहाँ पर वार्ड सदस्य भी मौजूद है। तमाम जो इस बूथ के मतदाता हैं, दूर दराज के जो भी लोग आते हैं, यहाँ पर उसे टीकाकरण करवाया जा रहा है। लोगों को जागरूक किया जा रहा है ताकि हर आदमी ये टीकाकरण करवा सके और सरकार की जो नीति है उसका हर लोगों को लाभ मिल सके। इसके लिए यहाँ पर तमाम लोग आए हुए हैं और यहाँ पर स्वास्थ्य विभाग की टीम आई है, लोगों का टीकाकरण करा रही है और कोशिश की जा रही है कि एक भी मतदाता छूटे नहीं, हर लोगों को ये कोरोना का टीकाकरण किया जा सके। इसके लिए सजग है। यहाँ के वार्ड सदस्य भी यहाँ पर आए हुए हैं। काफ़ी संख्या में लोग जमे हुए हैं ताकि लोग जो हैं सो टीकाकरण यहाँ करा सके। हमारे साथ मौजूद है इस वार्ड के वार्ड सदस्य जी, बताइए किस तरह का अभियान है ये?
आज अभियान पूरे नगर परिषद के अंदर में 28 वार्ड है। 28 वार्ड के अंतर्गत जो हमारा वैक्सीनेशन का केंद्र बना है, उस केंद्र पर उस वार्ड के या और दूसरे भी जगह करके के जो वैक्सीनेशन नहीं करवाए हैं उनके लिए यह बहुत ही स्वर्णिम का समय है कि एक भी घर, एक भी हमारा 18 वर्ष से ऊपर के लोग बिना वैक्सीनेशन का नहीं रहें। इस अभियान के तहत 6 माह में 6 करोड़ वैक्सीनेशन bihar के अंदर में होना है। उस अभियान के लिए हम लोग आज यहाँ पर वैक्सीनेशन केंद्र पर आए हुए हैं। इस वार्ड के प्रतिनिधि के नाते हम हैं यहाँ और निश्चित तौर पर सरकार की जो मंशा है उसमें हम ऊपर सक्सेस होंगे। और भारत सरकार के माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी 130 करोड़ जो हमारे देश में रहने वाले लोग हैं, हिंदू हो, सिख हो, ईसाई हो, मुस्लिम हो, सबके हित की चिंता वो करते हैं कि हमारा अगर इस देश में रहने वाले तमाम नागरिक स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, तभी देश आगे बढ़ सकता है, देश मजबूत हो सकता है, देश स्वस्थ हो सकता है, रह सकता है। उसी अभियान में हम लोग आज लगे हुए हैं। आज बहुत अच्छा यहाँ वैक्सीनेशन का अभियान की शुरुआत है और आने वाले समय में हमको लगता है कि 100% वैक्सीनेटेड हम लोग अपने नगर परिषद क्षेत्र को करेंगे। इसी आशा से हम लोग आज यहाँ पर उपस्थित।
जी बिल्कुल, जानकार लोग भी बताते हैं कि तीसरी लहर आने वाली है, इस तरह की मंशा जाहिर की जा रही है, लेकिन सरकार भी कटिबद्ध है, किसी भी हालत में वो हर लोगों तक जो उसके एबुल है वहाँ तक टीकाकरण पहुँचाया जा रहा है और इसी के लिए तमाम तरह के जागरूकता अभियान भी चलाए जा रहे हैं। इसी कड़ी में नगर परिषद के क्षेत्र के अंतर्गत इस बूथ पर जो है हमारा बूथ टीका युक्त इस अभियान के तहत आज यहाँ पर टीकाकरण किया जा रहा है। कशिश के लिए सुपौल से सुभाष चंद्र।